अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम hypoplasia एंड hyperplasia के दरमियान डिफरेंस पढ़ेंगे और ये क्या होते हैं देखेंगे। सबसे पहले hypoplasia की बात करते हैं। Hypoplasia बेसिकली ऐसी कंडीशन होती है जिसमें किसी भी ऑर्गन या टिश्यूज़ के अंदर कुछ सेल्स की कमी होती है। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा इसकी सिम्टम्स होती हैं जो डिपेंड कर रही होती हैं कि बॉडी के किस पार्ट पे hypoplasia हुआ है। इस तरह जो hypoplasia, इसमें बहुत ज़्यादा कंडीशंस इन्वॉल्व होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम ऑप्टिक नर्व hypoplasia की बात करें तो इससे क्या होगा कि आई प्रॉब्लम होगी। Hypoplasia टिश्यू और ऑर्गन की डेवलपमेंट को अफेक्ट करता है। रीज़न ये है कि इसमें जो सेल्स की ग्रोथ है वो नहीं हो रही होती ज़्यादा, उस ग्रोथ की कमी की वजह से ये अफेक्ट कर रहा होता है डेवलपमेंट को। इसके अलावा एक ऐसी कंडीशन भी इन्वॉल्व हो सकती है जैसे जब बर्थ होती है किसी बेबी की तो उसमें अगर किसी टिश्यू या ऑर्गन्स में सेल्स की कमी है तो उसकी वजह से क्या होगा, वो ऑर्गन या टिश्यू सही से डेवलप नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से वहाँ hypoplasia कोज होगा। इस तरह इस टिश्यू या ऑर्गन का जो फंक्शन है वो टोटली डिस्टर्ब हो जाएगा। अब अब अकरेंस की अगर बात करें तो hypoplasia जो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स पे हो सकता है। एग्जांपल्स देख लेते हैं hypoplasia की, तो डिफरेंट एग्जांपल्स हैं। सबसे पहले देखें क्या है सेरिबुलर hypoplasia. सेरिबुलर hypoplasia में क्या होता है कि एबनॉर्मल ग्रोथ होती है सेरिबलम की। जो सेरिबलम होता है वो बहुत छोटा रह जाता है एबनॉर्मली, और सेरिबलम के स्मॉल होने की वजह से डिफरेंट प्रॉब्लम्स हो सकती हैं मोटर फंक्शन और मसल डेवलपमेंट के साथ। ये बेसिकली कॉन्जेनिटल सिंड्रोम और मेटाबॉलिक जो और इसके अलावा जो न्यूरो डिजेनरेटिव कंडीशंस होती हैं उसका एक पार्ट होता है सेरिबुलर hypoplasia. आगे इनकी मज़ीद एग्जांपल दी हुई है जैसे कि थंब hypoplasia है, इसके अलावा इनेमल hypoplasia है और optic nerve hypoplasia. Thumb hypoplasia की बात करें तो कुछ जो चिल्ड्रन होते हैं जब उनकी जब उनकी बर्थ होती है तो हम देखते हैं कि उनके जो थंब है उनके साथ एक स्मॉल थंब और भी होता है। इस तरह फिंगर जो है लास्ट फिंगर के साथ मोस्टली एक छोटी सी फिंगर और होती है, तो वो किसकी वजह से हो रही होती है, hypoplasia की वजह से। अब जब स्मॉल थंब एक्स्ट्रा होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, कोई चीज़ पकड़ने में उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है, और इसके अलावा हैंड जब यूज़ कर रहे होते हैं किसी काम में तो उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है उसकी वजह से। इनेमल hypoplasia की बात करें तो इसकी वजह से जो टीथ हैं ये ख़राब हो जाती हैं। ऑप्टिक नर्व hypoplasia की बात करें तो ये मैंने पहले भी बताया कि इसकी वजह से ये जो आई का सिस्टम है इस पे प्रॉब्लम होती है, एबनॉर्मल आई मूवमेंट हो सकती है और विजन प्रॉब्लम भी हो सकती है इसकी वजह से। आगे सिम्टम्स देखते हैं hypoplasia की, तो इसकी वजह से जो टीथ हैं सबसे पहले वो येलो, ब्राउन या फिर उन पे वाइट मार्क आ सकते हैं, स्टेन्स, और टीथ के अराउंड ग्रूव्स हो सकते हैं, और जो टीथ हैं इनको ठंडी या गर्म चीज़ें बहुत ज़्यादा फील होती हैं। इसके अलावा बैक्टीरिया की अकोमुलेशन हो जाती है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से जो टी है ये बिल्कुल डिके हो जाते हैं, और इसके अलावा एबनॉर्मल आई मूवमेंट हो सकती है। ये सारी सिम्टम्स हैं इसकी। और जो मसल्स हैं उसका कंट्रोल और जो कोऑर्डिनेशन है वो भी ख़त्म हो सकता है, जैसे कि स्पीकिंग में डिफ़िकल्टी होती है या फिर वॉकिंग और स्वेलिंग हो सकती है।
और कुछ इनवॉलेंट्री मूवमेंट भी हो सकती हैं, जैसे कि आई मूवमेंट की बात करें। अब बात करते हैं hyperplasia की। Hyperplasia को हम हाइपरजेंसिस भी कहते हैं। Hyperplasia में बेसिकली क्या होता है, इनलार्जमेंट हो जाती है ऑर्गन या टिश्यूज़ की। किसकी वजह से? क्योंकि उसमें जो सेल्स हैं वो बहुत ज़्यादा बन रहे होते हैं, मतलब एक्स्ट्रा सेल्स के बनने की वजह से टिश्यूज़ और ऑर्गन्स की इनलार्जमेंट हो जाती है। इस कंडीशन को हम कहते हैं hyperplasia. इसकी हम ट्रीटमेंट डिफरेंट वेज में कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम एंडोमेट्रियल hyperplasia की बात करें तो इसको हम प्रोजेस्ट्रियन के साथ, प्रोजेस्टिन जो है उसके साथ ट्रीट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? प्रोजेस्टिन को हम ओरली देते हैं, लेकिन ये डिपेंड कर रहा होता है कि किस एज में और कितनी देर के लिए ये देना है, और ये hypoplasia, hyperplasia सॉरी जो है उसकी टाइप पे डिपेंड कर रहा होता है, और जिस पर्सन को देना है उसकी एज पे डिपेंड कर रहा होता है। एक इसका नुकसान है, अगर प्रोजेस्टिन के साथ हम इसकी ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो इससे क्या हो सकता है, जो विजाइनल ब्लीडिंग होती है लाइक पीरियड्स। एंडोमेट्रियल जो हाइपोप्लाज hyperplasia है इसकी फोर टाइप्स होती हैं, एक simple endometrial hypoplasia, complex endometrial hyperplasia और सिंपल एटिपिकल एंडोमेट्रियल hyperplasia और कॉम्प्लेक्स एटिपिकल एंडोमेट्रियल hyperplasia. अब हम hyperplasia के फंक्शंस की बात करते हैं। Hyperplasia जो है देखने में तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे नॉर्मल सेल्स की ग्रोथ हो रही है टिश्यूज़ के अंदर या फिर ऑर्गन्स के अंदर, लेकिन ये नॉर्मल नहीं होती ग्रोथ। शुरू शुरू में ये कैंसर नहीं भी हो सकता, बाद में इसकी वजह से कैंसर भी हो सकता है। तो जब हम माइक्रोस्कोप के अंडर ऑब्जर्व करते हैं तो इनकी जो सेल्स की अपीयरेंस है वो बिल्कुल नॉर्मल सेल्स की तरह ही होती है। एक और कंडीशन होती है लिम्फोइड hyperplasia. इसमें क्या होता है, जो सेल्स हैं ना नॉर्मल सेल्स जो इंक्रीज़ हो रहे हैं, इनमें लिम्फ नोड्स प्रेजेंट होता है और इन सेल्स को हम कहते हैं लिम्फोसाइट्स। और ये कंडीशन तब होती है जब इन्फेक्शन होता है बैक्टीरिया, वायरसेस और दूसरे जर्म्स के साथ। आगे ये इसके मज़ीद तीन चार पॉइंट्स दिए गए हैं hyperplasia के, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसके अंदर क्या होता है, इनलार्जमेंट होती है टिश्यू या ऑर्गन की, किसकी वजह से इनलार्जमेंट होती है, उसके अंदर जो सेल्स हैं वो बहुत ज़्यादा रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं उसकी वजह से। और दूसरी बात इन्होंने की है कि एबनॉर्मल मल्टीप्लिकेशन होती है सेल्स की, लेकिन ये बिल्कुल नॉर्मल की तरह ही दिख रहे होते हैं। और ये दो कंडीशंस की वजह से हो सकते हैं, इधर फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल। और इन सेल्स की रिप्रोडक्शन जो है वो स्टॉप हो सकती है जब हम स्टिमुलस को रिमूव कर दें जो hyperplasia को कॉज कर रहा है। और एग्जांपल की बात करें तो इसकी एग्जांपल है फाइब्रोमा। तो ये बेसिक ये इसके बारे में था hypoplasia और hyperplasia के। हाइपो में क्या होता है कि सेल्स जो हैं उनकी रिप्रोडक्शन कम हो रही होती है, लेकिन हाइपर में जो है रिप्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो रही होती है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।